हेलो दोस्तों मैं आपका दोस्त हीते इन मलीक आपका स्वागत करता हूँ भी रैट विजन क्लासिज में कंटिन्यू कर लेते हैं कलोक का टाइम क्लेंडर जो दिया गता है आप लोगों ने उसका नेक्स पार लास्ट में हम लोगों ने के लोग के basics और उनके जो basics regarding questions से उसारे continue कर लिये थे इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे next types जो हम लोगों को दिये हैं कि questions based on directions of clock hands गड़ी की सुईयों की दिसाओं पर आधारित questions कहीं बार क्या है कहीं दिसाओं पर आधारित questions आ जाते हैं उनकों किस तरीके से solve करेंगे वो देखते हैं question गिया गया है at 7.30 minute hand is in east बता दिया गया जो minute hand है मतलब जो minute की सुईयों वो east में है ठीक है पूर्व में है तो our end will be in गंटे की सुईयों किस दिसाओं में होगी हमसे ये पूछा गया है 7 बज़ कर 30 minute पर यदि minute की सुईयों पूर्व में है तो गंटे की सुईयों किस दिसाओं में होगी ठीक है इसको note को बाद में पढ़ेंगे हम लोग जो note दिया है क्योंकि यही हमारा question solve कर भाएगा पहले हम लोग basic question solve कर लेते हैं कि 7 तीस पे angle क्या होगा बस पहले ये निकालते हैं simple सा formula है 7 में 30 का multiply 30 में 6 का multiply और ये 30 का आदा यहाँ पे हम लोग carry कर लेते हैं और ये 225 में से 180 को minus करेंगे यानि 45 हमारा angle आगा या कि 45 degree का angle दोनों के बीच में होगा answer positive में है अब इस note पे हम लोग जाएंगे इस note से हम लोगों का answer बनेगा कैसे यदि हम लोगों को minute hand दिया हुआ है минут hand और answer आता है positive में तो हम clockwise चलेगे ठीक है मतलब ऐसे चलेँगे अगर हम लोगों का answer आता है minus में और minute hand गिविन है तो हम anti-clockwise चलेंगे, मतलब ऐसे चलेंगे, ठीक है, उपर की तरफ, मतलब गड़ी के विपरीच चलेंगे, बत किलियर है, next, minute hand given है, answer positive में है, minute hand is in east, दिया है ना minute hand, तो simple सी बात है, minute hand दिया है, तो 45 degree हम लोग कहा चलेंगे, positive में चलेंगे, सुई कहा थी, east में थी, मतलब कुछ इस direction में थी, और यहां से हम लोग क्या है, 45 degree move कर जाएंगे, ऐसे, जब 45 degree move करेंगे, तो answer कुछ यहां जाएगा, कि यह हमारी direction हो जाएगी, यह क्या direction है, south, east, दक्सिन, बात किलियर हो गई, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, इस हैं, तो positive में anti clock, मतलब पीछे, और negative में clock, मतलब आगे, इसका just opposite हो जाता है, इस note को आप अच्छे से note कर लो, अगला question हम लोग कर लेते हैं, our end के लिए, दिया है, at 620, our end indicate north east, ठीक है, और आपका दिखा, यहां यह minute कर लीजिए, minute hand will be, will indicate, ठीक है, मैंने हिंदी में ठीक ल यदि घंटे की सुई, उत्तर पूर संकेत कर रही हो, तो minute की सुई किस दिसा में होगी, 26 पर यदि घंटे की सुई, उत्तर पूर संकेत कर रही हो, तो minute की सुई, किस direction में होगी, कल हमारा क्या रहेगा, 26 पे, हम लोग क्या निकालेंगे, एंगल निकालेंगे, 26 में यहां से या यह particular जो हम लोग करते आते हैं उससे angle निकाल लेंगे 50 degree positive में आया है higher end given है मतलब घंटे की swing given है positive में answer है तो हम लोग कहा चलेंगे indicate किस तरफ करेंगे हम लोग anti-clockwise चलेंगे तो कहा था north east में north east north और east यह है swing कहा रही होगी 45 degree यहाँ पर क्योंकि north east मिडग मानके चलते हैं इन questions में हम लोग यहाँ से 50 degree आप कहां move करेंगे anti-clockwise move करेंगे तो यह 45 यह है 10 degree मतलब वो थोड़ा सा आगे निकलेगा कहाँ पर north और west की तरह north west direction आ जाएगी north west की बीच में कहीं भी और direction north west ही होगी यह पूरे का पूरा क्या है north west है अंसर क्या हो जाएगा north west उत्तर पश्चिव उमीद करता हूँ आपको यह question अच्छे से समझ में आ गया होगा बिल्कुल clear हो जाएगा आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे आप लोगों को link मिल जाएगा उसमें आपको यह pdf मिल जाएगी इसको आप डाउनलोड कर सकते हो ठीक है आगे बढ़ते हैं यह question देखते हैं बढ़या question है कई बार पूछ लिया जाता है दिया है एक व्यक्ती सुभह उठकर घड़ी का दरपन परतिभिम देखता है तो स्वयम को डेड़ घंटा देरी से पाता है वास्तविक समय क्या था अब देखो question क्या है उसको एक बार मैं समझा देता हूँ सुबह मैं स्वया हुआ था मेरी आँख खुली मैंने घड़ी नहीं देखी मैंने घड़ी का मिरा रिमेज देखा मिरेज में इस देखा तो उसमें मुझे जिस particular time पर मैं उठता हूँ माना मैं सुबह 9 बज़े उठता हूँ मैं डेड़ घंटा लेट हूँ मतलब मुझे जो mirror में time दिखाए दिया मुझे time साड़े दस दिखाए दिया होगा तब ही तो मैं लेट हुआ ठीक है अब इस question को कैसे करेंगे वो देखते है यह दो को मैंने लिख दिया उपर कि real time और mirror time दोनों को मिला ले तो हम लोग before time time से पहले उठ जाते है अगर mirror time में से हम लोग real time को माइनस कर दे तो हम लोगों को पता चल जाता है कि हम लग late है कितना late है ठीक है यानि कि real time और mirror time दोनों को अगर मिलाए तो हम लोगों के पास में कितना मिल जाएगा 12 12 गंटे होते लेकिन दिया है कि mirror time में से अगर real time माइनस करा तो मैं डेड़ गंटा late हो गया कि 3 बटा 2 अब real time प्लस mirror time 12 गंटे mirror time माइनस real time डेड़ गंटा late mirror time जादा हुआ अब इस real time को real time को minus माइनस माइनस है तो दोनों को जोड़ेंगे तो हम कट जाएगा तो यानि कि 2 mirror time आ जाएगा 13 by 2 आसे mirror time आएगा 27 by 4 इसका मतलब है 6 बज़ कर 45 मिनट क्या है ये mirror time पूर ध्यान से देखना क्या है ये mirror time अब आपको पता ही है कैसे करते हैं अगर mirror time दिया हो real निकालना हो तो क्या करेंगे आप 11.60 मेंसे से माइनस कर देंगे तो पता चला आपका real time कितना था 5 बज़ के 15 मिनट का था लेकिन गड़ी में आपको उसमें mirror में आपको कितना दिखाए दिया 6.45 दिखाए दिया बात clear हो गई ठीक है इस question को एक बार और ध्यान से देखिएगा clear हो जाए आगे बढ़े ये question कई बार cds में पूछा गया है कई बार ये बड़े exam में पूछा गया है बहुत अच्छा question है लेकिन easy question है इसकी जो language है ना वो question की वो थोड़ी सी difficult है तो हम लोग क्या करते हैं question में घूम जाते हैं कि ये पूछ क्या लिया पढ़े question है कि दोनों सुईयों के प्रस्परस्थान बदलने पर आधारित question पहले समझा दू किस तरीके से माना मैं सुबह किसी भी time office के लिए निकला हूँ ठीक है मैंने देखा कि घड़ी में सुई जो है वो एक सुई नो पे थी मैं माल लेता हूँ घंटे की और मिनट की सुई वो पांच पर थी नो पांच जब वापस आया तो घड़ी की सुई आपस में बदल गई मतलब घंटे वाली सुई मुझे 5 पे दिखाए दी और मिनट वाली कहां दिखाए दी 9 पे सुबह घंटे वाली 9 पे थी सामको 5 पे आ गई सुबह मिनट वाली 5 पे थी और वो सीधी 9 पे चली आपस में बदल गई न अब देखो कुश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा और हमें आंसर क्या करना होगा हितेन गोस तो ओफिस बिट्विन 9 तो 10 ये नहीं पता कितने बज़े 9 से 10 के बीच गया ये किलियर कर दिया और 2 से 3 के बीच वापस आगया कितने बज़े आया कितने बज़े गया नहीं पता आपस में बदल गई न समझ गई मतलब ये है कि इतेन सुबह 9 से 10 बज़े की बीच ओफिस जाता है और 2 से 3 बज़े की बीच वापस आजाता है उसने देखा कि जब ओफिस गया था तो समय की जो मिनट की सुई थी वो घंटे की सुई के स्थान पर और घंटे की सुई मिनट की सुई के स्थान पर ओफिस जाने का समय और वापिस आने का सही समय पूछा है question ही वो पूछा है जो हम लोगों को दिया है कि वो गया किस time था है आप लोग ये जो मैंने graph बनाया है ये वाला अब इसको note down कर लो ये ही question को solve करवाएगा A, B मतलब वो घर से जा रहा है A, घंटा, B, minute C, घंटा, D, minute वापस आ रहा है A, B, गया C, D, वापस आया A से D को compare करेंगे और C से B को compare करेंगे क्योंकि घंटा, minute ये दिया है हम लोगों को ये R and ये minute ये R, ये minute इस तरीके से होगा, ठीक है तो जाने का समय जब निकालेंगे तो होगा A बजकर 60 by 13, ये है इसके key ये याद है कहां से आई, क्यों आई, उसको भूल जाओ सब कुछ ठीक है, बहुत लंबा परोसेस है उसको समझाने बैटूँगा तो लंबा हो जाएगा आपको बस याद रखो 60 by 13 A बजकर 60 by 13, multiply by D, minute A और D दूसरा है, आने का समय, उसमें है C बजकर यानि के C से B पर 60 by 13, multiply by D ठीक है, चलो अब यहां मैं एक क्यों चीज आपको दिखा दूँ, बता दूँ ठीक है, आपको और अच्छे समझ में आ जाएगी, किलियर हो जाएगी वो यहां बता देता हूँ 9 से 10 और 2 और 3 यह मेरा हुआ A यह मेरा हुआ B यह मेरा हुआ C और यह हुआ D तो numbering मिल गए आपको, A की 9, 20, 10, C 2, D, 3 A D तो A बज़कर 60 by 30 और multiply by 3 minute यहां से आप calculate कर लेंगे ठीक है, ओफिस गया 9 बज़कर 13 सई, 13 बटे, 11 सई, 11 बटे, 13 मिनट ओफिस से आने का समय यानि के C और यह है मेरा B ठीक है, 2 बज़कर 60 by 13 multiply by 10 minutes 9 से 10, 10 था ना, ठीक है यह आया 2 बज़कर 46 सई, 2 बटे, 13 मिनट हो गई change अगला question सेम है एक बार इसको देख लो, कर लो 8 से 9 के बीच कोलिस गया 5 से 6 के बीच वापस आ गया 8, 9, 5, 6 आप calculate करेंगे, put up करेंगे आपका answer आ जाएगा ठीक है, करके देखना solve हो जाएगा, ठीक है solve होता है, अच्छी बात है, नहीं होता एक बार, और इस question को पढ़िएगा, हो जाएगा solve, आगे बढ़े ठीक हाजी अगला question है एक घड़ी 12 बार बजने में 33 सेकंड का समय लेती है तो बताइए, 8 बार बजने में कितना समय लेगी a watch takes 33 seconds to ring 12 times to ring for 8 times, it will take 22 21, 20 या 23 कितना समय लेगी एक घड़ी धान से पढ़ना question को बहुत अच्छा question है, confuse हो जाते है और question को लग कराते हैं, एक घड़ी 12 बार बजने में 33 सेकंड का समय लेती है ठीक है, 8 बार बजने में कितना, अब यह रहना 12, 33, 8, multiply it ठोग दो, उसमें और multiply करके गलत कर दो नहीं, 12 बार बजने में 33 सेकंड का समय, एक समय अंतराल 12 बार बजने गई तो समय अंतराल कितना होगा, time जो interval होगा, वो कितना होगा, interval बोलते हैं उसको 11 होंगी, कैसे होंगे देखो एक बार बजी, दो बार तीन, चार पांच, छे साथ, आठ नो, दस, ग्यारे बारे, यह समय अंतराल है, यह वाला, एक से दो के बीच में, एक बार, दो बार, पिर तीन, चार पांच, छे, साथ, आठ, नो, 10, और यह 11, यह time interval हुआ गंटी बारれ बार बजी, time interval 11, तो एक interval का time कितना है, 3 second 8 बार बजने में कितना interval होगा, साथ हमेशा time interval, जितनी बार घड़ी बजती है, उससे एक कम होता है तो time कितना लगेगा बही, एक interval के लिए लगा तीन सेकिंड तो साथ इंटरवन के लिए कितने लगेंगे 21 सेकिंड अंसर 21 के लिए रो गया इसको नोट कर लो पैंडूलम बाद घडी में जितना समय उतनी बार बोलती है बारा तक समय है तो बारा बार बोलेगी घडी को जितनी बार बोलना होता है समय अंतराल हमेशा उससे एक कम होता है एक्जम्पल छे बार बोलना है तो समय अंतराल पहुंच होगा ये आप माइंड में रखेंगे तो ये question आप गलत कभी नहीं कर सकते है बात केलियर हो गई आगे बढ़ते हैं next question देखते हैं next है दो गड़ियां एक साथ दस बजे बजना प्रारंब करती है दो गड़ियां दस बजे एक साथ बजना प्रारंब होई पहली गड़ी 18 सेकंड में वे दूसरी गड़ी 27 सेकंड में बजती है पहली गड़ी जो बजती है तो वो तोनों का टाइम अला के लाग है अब उसको आप calculate करेंगे पहली घड़ी देखो टाइम इसने पहले बोल देखो बैने पहले बोला था कि जितना देखो ये लिखा हुआ है साफ साफ कि घड़ी में जितना समय उतनी बार बोलेगी तो दस बजे नो बार बोलेगी तो टाइम इंटरवल कितना हो जाएगा नो और पहली के लिए 18 सेकंड लगते हैं यानि के एक इंटरवल में कितना टाइम लगेगा दो सेकंड दूसरी में 27 लगते हैं कितना लगेगा तीन सेकंड पहली के लिए 2 सेकंड दूसरी के लिए 3 सेक पहली वाली की चटी रिंग, ऐसे करेंगे count, टन, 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 छह होगई, interval कितने हुए, फाच, कितना time लगेगा, पहली घड़ी को बजने में 2 second का time लगता है, एक interval के लिए, तो 5 interval के लिए कितना time लग जाएगा, 10 second, दूसरी वाली में लगते हैं, 30 seconds, और करनी है चोथी बार कितने time interval कितना समय लगेगा 9 second तो difference कितना हो गया एक second का tough question था ठीक है क्यों क्योंकि इसकी language ही इस तरीके की थी दुबारा पढ़ना दुबारा समझना अच्छे से समझना और सिर्फ pendulum की वो बात याद रखना कि जितनी बार बजेगी उतनी बार बोलेगी और time interval एक कम होगा question तुरंथ हो जाएगा time interval based questions है ये भी और इससे पहले वाला भी आगे बढ़ते हैं अगला question देखते है देखो दो गड़िया एक साथ आठ बजे बज़ना परारम होती है पहली घड़ी 14 सेकंड में है दूसरी घड़ी 21 सेकंड में बज़ती है कितने समय बाद दोनों फिर से एक साथ बज़ेंगी same question है time interval पे based है तुलंत आप लोग निकाल देंगे लेकिन दोनों एक साथ बज़ा रहा है तो अब्यस्सी बात है आगे चल लेकिन का LCM होगा आठ बजे आठ बार time interval साथ देखो अब आप उगलियों पे निकालना शुरू करेंगे पहली वाली के लिए 14 upon में 7 यानि के 2 सेकंड और दूसरी वाली के लिए 21 upon में 7 यानि के 3 सेकंड LCM 6 सेकंड क्योंकि दोनों को एक साथ बजाना है हम लोगों को तो 6 सेकंड के बाद वे एक साथ फिर से बजेंगी after 6 सेकंड they will ring again together easy सा question हो गया easy सा answer हो गया क्यों? क्योंकि time interval best questions चल नहीं है हम लोगों के ठीक है? आगे एक घड़ी एक बज़े एक बार दो बज़े दो बार तीन बज़े तीन बार तो बताइए 24 गंटे में कुल कितनी बार बहुत बार कोई पुछा गया question सायर इस question को बहुत अच्छे से याद कर लेना ये बहुत ही important question है और मैं इस पर डाल भी देता हूँ कि ये बहुत important question है ठीक है? अब इसको करेंगे हम लोग एक बज़े एक बार दो बज़े दो बार तीन बज़े तीन बार यानिके एन टाइम पे एन बार simple सी बात है तो एन एन पलस वन बाई हम लोग ये लेके चलेंगे एन समीकाण पे mathematics में हम लोग उने पढ़ी थी ना एन का addition कितना होगा? एन पलस वन बाई 2 यानिके बारा पूछा है इसमें बारा ही बज़ते हैं अर बार 24 घंटे के लिए पूछा है तो कितना हो जाएगा? बारे पलस में 12 पलस वन अपोन में 2 यानिके 78 टाइम्स इन 12 बार 12 ही होते हैं गड़ी में तो तो 78 बार 78 टाइम्स 12 घंटे में अगले 12 घंटे में भी कितनी बार बज़ेगी? 78 टाइम्स क्योंकि हम लोग उसे पूछा गया है 24 घंटे तो अंसर हो जाएगा 156 टाइम्स मतलब यह एन नंबर ओफ टर्म्स पर कोश्चन था डिरेक्ली फोर्मूला बेस्ट था एनम्स ने पुट किया और सिधा अंसर कर दिया ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं लोग जे 24 घंटे यानि एक दिन में घड़ी कितनी तेज या धीमी हो जाएगी यदि घड़ी की दोनों सुईयां आपस में 66 मिंट में मिलती है तोनों में 66 मिंट में मिलती है ठीक है 24 घंटे यानि एक दिन में घड़ी कितनी तेज या धीमी हो जाएगी यदि घड़ी की दोनों सुईयां आपस में 66 मिंट में मिलती है question बहुत अच्छा है note down कर लेना language यह लगे according to right time both hands meet together at यह एक term condition है जो कि एक cloak में दी जाती है और यह एक fact है ठीक है इसको आप याद रखेंगे कि यह एक fact है कि दोनों सुईयां एक साथ 65 सही 5 बटे 11 मिनट पे मिलती है before this watch fast after this watch slow अगर इससे पहले मिल गई मतलब 65 सही 5 बटे 11 मिनट से पहले मिल गई तो घड़ी क्या है तेज है बाद में मिली तो घड़ी slow है अब देखो यह मिली 66 मिनट पे इसका मतलब घड़ी क्या है slow है so watch slow कितनी है 66 में से 65 5 by 11 माइनस कर दो तो आपका जाएगा 6 by 11 मिनट in every 66 मिनट हर एक 66 मिनट में घड़ी 6 बटे 11 मिनट क्या है slow है तो एक मिनट में कितनी slow हो जाएगी वो यहां से हम लोग निकाल लेंगे अब जब हमें पता चल गया कि एक मिनट में इतना slow है तो वो 24 गंटे में कितनी slow होगी कैसे 24 multiply by 60 और multiply by 1 मिनट में कितना slow इतनी slow 24 multiply by 60 पर 121 अगर हम इसको calculate करते हैं तो यह आ जाएगा 11 109 by 21 मिनट इसका simple सा कुछ नहीं हम लोगो funda पर सम लोगों को एक चीज याद रखनी थी अगर वो चीज हमें याद नहीं है तो हम कभी भी इस question को नहीं कर सकते हैं और वो है यह वाली बात कि right time में अगर बात करते हैं तो दोनों घड़ियां 65 सही 5 वटे 11 मिनट के बाद एक दूसरे से मिलती है हमेशा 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 यह बात याद रखना question हो जाएगा यह factual based questions है जो इस पर topic में मैं आपको करवा रहा हूँ next करते है slow based पे ही question है fast या slow हो जाना घड़ी का दीमा या तेज हो जाना चलिए देखते हैं क्या दिया है दिया है हिते इन्स वोचे फाइव मिनेट बहाइंड और slow पांच मिनेट धीमी थी at 3 p.m. on Sunday and it was 3 minute fast on 3 p.m. on Tuesday find out when it's the right time हितेन की घड़ी रविवार दोपेर 3 बजे 5 मिनेट पीछे थी लेकिन मंगरवार को वह दोपेर 3 बजे 3 मिनेट आगे हो गई तो उसने ठीक समय कब दिखाया होगा घड़ी न ऐसा तो कई ऐसा time हुआ होगा ना जब बिल्कुल exact time दिखाया होगा तभी तो वह fast हुई बई देखो slow चल रही है लेकिन चलते चलते वह fast हो रही है तो एक जगे तो ऐसा आएगा जहाँ पर बिल्कुल correct time दिखाया होगा उसके बाद से ही वह fast मेनी होगी क्योंकि वह slow से fast आई है cover up देख रहे हैं उसका ये चीज थी चलिए देखते हैं किस तरीके से इस question को हम लोग करेंगे ठीक है Sunday 3 p.m 5 minute slow यदिया Sunday में 3 बजे वो 5 minute slow थी और Tuesday में 3 p.m पे वो 3 minute आगे हो गई मतलब ये कि Sunday 3 p.m से Tuesday 3 p.m कि अगर बात करें यानि 48 घंटे हो जाते हैं Sunday to Monday 3 p.m पे 24 और Monday to Tuesday 3 p.m पे 48 मतलब हम लोगों को पहले टाइम से दूसरे टाइम के बीच में ये देखला है कि घड़ी ने कितना travel कर लिया 48 घंटे का अब देखो 48 घंटे में घड़ी 5 minute slow से 3 minute fast हो गई मतलब अगर मैं देखूं कि अगर 12 बजने थे लेकिन 11 पचपन का टाइम दिखा रही है अगला जब 12 बजने थे तो 12 तीन का टाइम दिखा रही है एक example अगर मैं create करूं तो ये कितना हो गया घड़ी 8 minute तेज हो गई मतलब 5 से और 3 आठ वो fast slow से fast हुई यानि कि 8 minute तेज हो गई है घड़ी 8 minute तेज होने के लिए घड़ी को 48 घंटे का टाइम लगा तो 5 ही तो मिनट तेज करनी थी हमें right time के लिए क्योंकि 5 ही मिनट slow थी उसके लिए कितने घंटे लगेंगे उसे 30 घंटे लगेंगे यहां से हमने calculate कर गया 30 घंटे लगेंगे तो right time कब दिखाएगी वो Sunday 3 PM में वो 30 घंटे आप add करोंगे पता चल जाएगा तो Sunday 3 PM से 30 घंटे add करेंगे तो क्या होगा Monday का 3 PM हो जाएगा 24 घंटे में अगले 6 घंटे बाद Monday के रात के 9 बजे उसने exact सही समय दिखाया होगा बात clear हो गई ठीक है एक बार और इसको calculate कर लीजेगा एक बार और इस वीडियो को देखिएगा अगर आपको कोई भी doubt होता है तो मुझे comment box में लिख दीजेगा चैनल को subscribe कीजिए, share कीजिए और like कीजिए और जो भी कोई अगर आपको doubt होता है उसको comment में डाल दीजे अगले lecture मैं उसको carry forward करेंगे Thank you very much, all the very best